जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं बाईस हज़ार एक सौ तिरानवे दौंड ग्वालियर साप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफर किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। यह ट्रेन दौंड जंक्शन और ग्वालियर जंक्शन स्टेशन के बीच रविवार को चलती है। ट्रेन 22 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 1445 किलोमीटर की दूरी 26 घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको कैटरिंग यानी खान पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में second AC, third AC, sleeper class और सेकंड सीटिंग कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूं। यह ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले दौंड जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और रात ग्यारह बजकर दस मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट pune जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर बीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट चिंचवड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर तैंतालीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट लोनावला स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर बीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट खंडाला स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर छब्बीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट पनवेल जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दो बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट वसई रोड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर चालीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट बोईसर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट वापी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट वलसाड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट सूरत स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट भरूच जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर दस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट वडोदरा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह नौ बजकर तीन मिनट पर पहुंचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का तेरहवां हॉल्ट गोधरा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर तेईस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट दाहोद स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां हॉल्ट रतलाम जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सोलहवां हॉल्ट नागदा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर एक बजकर तिरपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सत्रहवां हॉल्ट उज्जैन जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर तीन बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का अठारहवां हॉल्ट मैक्सी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम चार बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का उन्नीसवां हॉल्ट ब्यावरा राजगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजकर अट्ठावन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बीसवां हॉल्ट रुठियाई जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर आठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का इक्कीसवां हॉल्ट गुना जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात आठ बजे पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बाईसवां हॉल्ट शिवपुरी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दस बजकर अठारह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेईसवां और आखिरी हॉल्ट ग्वालियर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। इसलिए किराए की जानकारी के लिए आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे Instagram पर फॉलो करना न भूले। मेरा Instagram अकाउंट है totaltraininfo. आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।